हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को ऐसी ट्रिक्स बताने जा रही हूँ जिससे आप 100% अपनी कमर को चला सकते हैं। तो आज मैं आप सभी को कमर चलाना सिखाऊंगी। हाय एवरीवन, वेलकम और welcome back to my YouTube channel. My name is Rakshita Pradhan. So आज का जो मेरा टॉपिक है कमर चलाने का, तो मैं आज सभी को कमर चलाना सिखाऊंगी क्योंकि मोस्टली लोगों को कमर चलाना नहीं आता है। तो मैं आज आप सभी को ऐसी ट्रिक्स बताने जा रही हूँ जिससे आप अपने 100% कमर चला सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको पहले तो लेग्स चलाना सीखना होगा, ठीक है। आपको क्या करना है, जो पीछे वाला लेग है आपको इस तरीके से ऐसे आगे की तरफ लेके जाना है एक लेग, और दूसरे लेग को पीछे की तरफ लेके जाना होगा। तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। कोशिश करें कि आप जो अपने काउंट कर रहे हैं वो पीछे वाले लेग से स्टार्ट करें। जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया, फर्स्ट इसका बेसिक। मैं अगेन रिपीट करती हूँ कैसे करना है। एक, मैंने घुटने की तरफ से आगे किया, एक, और इसको मैं ऐसे ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ठीक है। तो ये हमारा था फर्स्ट, ठीक है। अब इसके बाद दूसरे लेग से भी आपको इसी तरीके से आराम से इस तरीके से करना होगा। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ, ठीक है। ये मैं लेग्स के स्टेप इसलिए बता रही हूँ, इसी तरीके से आप अपनी कमर को चला सकते हैं, नहीं तो आप नहीं चला पाओगे, ठीक है। मैं अगेन रिपीट करती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और ये आठ, ठीक है। ये तो हमारा फर्स्ट बेसिक हो गया, आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको नहीं आ रहा है मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ आप लोगों के लिए कैसे करना है। एक, ये दो, उठाना है इस लेग से, तो घुटने को उठाना है ऐसे पीछे की तरफ। देखो मैं इस तरीके से उठा रही हूँ, और ये इस तरीके से, इसको इस तरीके से उठा रही हूँ। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ठीक है। अब दूसरी तरफ से मैं उठा के दिखाती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और ये आठ, ठीक है? समझ आ गया? तो ये इसका जो फर्स्ट बेसिक हो गया। अब मैं ना इसकी एक ट्रिक बताने जा रही हूँ। आप है ना किसी की दीवार के कोने पे इस तरीके से चले जाए, यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है? तो इस तरीके से किसी भी कोने पे जाके और आपको क्या करना होगा, जो ही मैंने स्टेप किया है ना उसी स्टेप को करना है और थोड़ा सा हिप्स को डाउन करना होगा। क्या करना है, एक, दो। अब आपको क्या इस दीवार के सहारे, थोड़ा सा दीवार के सहारे जाके अपने हिप्स टच करने होंगे, ठीक है? तो मैं किस तरीके से बैठ रही हूँ, एक, यहां से दो, तीन, यहां से चार, मैं बैठ रही हूँ पूरा, ठीक है? ये लेग भी बैंड हो रहा है। पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, एक, दो। इसी तरीके से आपको दीवार पे टच करना है। तीन और ये चार नीचे बैठना है। पांच, छह, सात और ये आठ, ठीक है? अब मैंने ना एक लेग से कर दिया, अब दूसरे लेग से भी इसी तरीके से आपको करना होगा। एक, दो, तीन, दीवार पे सहारा लेना है। चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस। कितनी भी काउंट कर सकते हैं, ठीक है? आपको जो कंफर्टेबल लगे उतनी काउंट करें। अगेन इस लेग से और दोबारा करेंगे। एक आगे गया, दूसरा पीछे गया, दोबारा एक आगे गया, फिर दोबारा पीछे गया। एक, दो, तीन, चार, पूरा टच होना चाहिए आपका हिप्स। पांच, छह, सात, ये आठ, नौ, ये दस। बहुत इजी है। तो अभी मैं इसको है ना, जैसे मैंने दीवार के सहारे किया, मैं नीचे झुकी, ठीक है, मैंने झुकी एक और ऐसे मैं नीचे झुकी, तो यही चीज मैं दीवार के बिना सहारे करनी है अब अपन को प्रैक्टिस। तो अभी आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा जैसे आपने वहां पर दीवार पे प्रैक्टिस करी, अब वापस आपको इधर प्रैक्टिस करनी होगी। तो आपको क्या करना होगा, एक, दो, तीन, चार, नीचे झुकना होगा, पांच, छह, झुक गए, सात, आठ, नौ, दस, ठीक है? हंड्रेड परसेंट आप सीख जाओगे कमर चलाना। पहले आपको लेग सीखना होगा, क्योंकि जब तक आपके लेग्स नहीं चलेंगे ना, जब तक आपकी कमर चल ही नहीं सकती है, ठीक है? अब दूसरे लेग से एक, फिर नीचे झुके, दो, फिर नीचे झुके, तीन, फिर झुकना है, चार, झुको, पाँच, फिर से झुको, सात, झुको। इस तरीके से आप झुकने वाला स्टेप करें। अब ठीक है, अब इस साइड करेंगे ताकि आपको पता लग जाए। एक, झुक गए, दो, अब थोड़ा झटका भी देने लग जाओ, इस तरीके से झुके, अप, वन टू थ्री, झुक गए, झुक गए, ठीक है। Five six seven eight nine ten. अब दूसरे लेग से करेंगे आराम से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। तो अभी मैंने ये सिखा दिया आपको। तो अब आपको क्या करना होगा, आपको सेम इस तरीके से अब मैं जो थोड़ा सा स्टेप और बता रही हूँ वो करना होगा प्रैक्टिस। एक, दो, तीन, झुके झुके, ये करना होगा आपको, ठीक है। तो आपको काउंट करनी है, वन टू थ्री फोर, आराम से करना है, लेग्स पे लगाना मत। चार, पांच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। एक लेग से हो गया, दूसरे लेग से करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, सात, आठ, नौ और ये दस। आगे समझ, ठीक है। तो अभी आपको है ना इसी चीज की प्रैक्टिस करनी है जो मैंने सिखाया ना, केवल इसी चीज की आपको प्रैक्टिस करनी है। एक बार आपको ये सब आ गया तो उसके बाद मैं अगले स्टेप के ऊपर बढ़ूंगी।
तो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी इसके बाद आपको क्या करना होगा। तो मेरा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले and press the bell icon also, जिससे जब भी मैं अपना वीडियो अपलोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके यूट्यूब चैनल पे आ जाएगा। So bye bye guys.